Hi guys, welcome back to my channel once again. मेरा नाम है Shiny. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हो कि मैं हर हफ्ते आपके लिए work from home, part time और इसके अलावा फ्रीलांस वर्क अपॉर्चुनिटीज रिलेटेड काफी सारे अपडेट्स बैक टू बैक लेके आती हूँ। और आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ Amazon virtual customer service के इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में, कैसे आपको इसके पूरे इंटरव्यू राउंड्स को, इसके पूरे इंटरव्यू प्रोसेस को क्रैक करना है, सब कुछ आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आप एक ट्वेल्थ पास है, आप एक फ्रेशर है और Amazon के साथ as a V C S virtual customer service associate काम करना चाहते हैं तो मेरा आज के इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आज आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं then तुरंत आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी जरूर से प्रेस करिए ताकि जब भी मैं अपना कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, आज मैं आपसे बात कर रही हूँ Amazon virtual customer service के इंटरव्यू राउंड्स के बारे में, इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में, कौन कौन सी स्टेजेस होती है, कौन कौन से इंटरव्यू राउंड्स कंडक्ट करवाए जाते हैं इस पर्टिकुलर जॉब पोजीशन के लिए, सब कुछ आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आप एक ट्वेल्थ पास, एक फ्रेशर है, एक ग्रेजुएट है, Amazon के साथ एज अ वी सी एस काम करना चाहते हैं या फिर इससे पहले आपने इस पर्टिकुलर जॉब पोजीशन में अप्लाई किया था और किसी भी कारणवश आप सिलेक्ट नहीं हो पाए थे, आप फिर से ये डिसाइड कर रहे हो कि आप इस जॉब पोजीशन में रीअप्लाई करो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। इसके अलावा मैं आपसे ये भी कहना चाहती हूँ कि आप प्लीज एक नोटबुक और एक पेन लेके जल्दी से बैठ जाइए क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं यहाँ पे आपको लिखवाऊंगी। अगर आप एक बार इन सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिख लेंगे then I guarantee you कि आप इस पर्टिकुलर जॉब पोजीशन के लिए आगे चल के जरूर से सिलेक्ट हो सकते हैं। ठीक है, तो जल्दी से मेरे इस वीडियो को पॉज करो और एक नोटबुक और एक पेन लेके जल्दी से आ जाओ। ठीक है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ Uh, सारी स्टेजेस एक एक करके कौन कौन सी कंडक्ट करवाई जाती हैं, जिसको हम इंटरव्यू राउंड्स भी कहते हैं। और उसके बाद मैं आपको सारे सैंपल क्वेश्चंस बताऊंगी जो कि इस पर्टिकुलर जॉब पोजीशन के लिए आपसे पूछे जाएंगे ऑनलाइन। ठीक है, तो क्योंकि ये Amazon virtual customer service की जॉब पोजीशन है तो एक लैपटॉप या फिर personal computer with good internet connection and headphones की आवश्यकता यहाँ पे आपको इस काम के लिए पड़ेगी। ठीक है, आप इस काम को मोबाइल से नहीं कर सकते हो। इसके अलावा आप इसके इंटरव्यू प्रोसेस को भी मोबाइल से नहीं दे सकते हो। अगर आपने मोबाइल से दिया तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ये बात मैं आपको पूरी गारंटी से कह सकती हूँ। फर्स्ट राउंड में ही आपको यहाँ से निकाल दिया जाएगा। सो मेक श्योर कि आप इसके सारे राउंड्स को लैपटॉप या पर्सनल कंप्यूटर के माध्यम से ही दें। ठीक है, तो जो सबसे पहला स्टेप होता है, जो स्टेज वन होता है, जिसको हम राउंड वन भी, इंटरव्यू राउंड वन भी कह सकते हैं, तो वो होता है आपका कि ऑफिशियल रजिस्ट्रेशन, जो इनका मैं लिंक हर बार आपके साथ अपने Amazon के रिक्रूटमेंट वीडियोस में शेयर करती हूँ, उसको आपको पूरा ऑनलाइन फिल करना होता है और उसे सबमिट करना होता है according to your eligibility criteria and the location जो डिमांड करते हैं ये, जहां पे बेसिकली इनकी वैकेंसीज जिन शहरों में निकलती है, ठीक है। अगर वो आपका आगे मैच करता है तो फिर यहाँ का Amazon का एच आर आपको रिवर्ट बैक करेगा, आपको एक ईमेल भेजेगा जिसमें आपको ऑफिशियली एक असेसमेंट लिंक दिया होता है। उस असेसमेंट लिंक को हम यहाँ पे इंटरव्यू राउंड टू के तौर पे लेंगे अब, ठीक है। तो जो आपका ये असेसमेंट लिंक होता है इसमें आपको एक इंग्लिश टेस्ट देना होता है, जी हाँ, और ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप इस इंटरव्यू राउंड को क्रैक करो। जो इंटरव्यू राउंड वन है और राउंड टू है, अगर आपने इसको पूरा क्रैक कर लिया then मैं आपको ये बात गारंटी से कह रही हूँ कि आगे आप बहुत ही आसानी से इस जॉब को हासिल कर सकते हो। <clears throat> नाउ जो आपका पहला राउंड मैंने आपको बता दी, रजिस्ट्रेशन लिंक का सबमिशन होता है, then आपके पास असेसमेंट लिंक यहाँ पे ईमेल के माध्यम से भेजा जाता है। Then हम यहाँ बात कर रहे हैं राउंड टू की, इंटरव्यू राउंड टू स्टेज टू, जो कि है आपका grammar test and English test. इस असेसमेंट लिंक में आपको एक ग्रामर टेस्ट और इंग्लिश टेस्ट का लिंक दिया होता है। ये टेस्ट आपका ट्वेंटी मिनट्स का होता है, ठीक है, बीस मिनट का ये पूरा टेस्ट आपका होता है। इस टेस्ट को कैसे आपको क्लियर करना है उसके पहले मैं आपको टिप्स बताऊंगी और फिर मैं आपको सैंपल क्वेश्चंस बताऊंगी। आप इस इन सारे टिप्स को और इन क्वेश्चंस को एक एक करके लिख लीजिए, ठीक है। सबसे पहला टिप है try speaking loud and clear and keep the microphone close to your mouth, जिसका मतलब मैं आपको हिंदी में भी बताए दे रही हूँ कि ट्राई करिएगा, कोशिश करिएगा कि जब आप बोले तो थोड़ी लाउड आवाज में बोले, चीखना नहीं है, चिल्लाना नहीं है, थोड़ा तेज आवाज में आपको, जैसे इस वक्त मैं आपसे लाउड आवाज में बात कर रही हूँ, आपसे लाउड वॉइस में बात कर रही हूँ, क्योंकि आपको मेरी आवाज क्लियर यहाँ पे आ रही होगी, ताकि आपको मेरी आवाज यहाँ पे क्लियर आ पाए, ठीक है। सो ट्राई करिएगा कि आप थोड़ी ऊंची आवाज में, लाउड वॉइस में साफ बोले और अपने माइक्रोफोन को अपने होठों के पास रखें, ठीक है। So try speaking loud and clear and keep your microphone near और close to your mouth. Then the assessment is proctored, so your audio plus video is recorded throughout the interview session, which means कि आप चीटिंग नहीं कर सकते हो। अगर आप ये सोच रहे हो कि हम ऑफिस में नहीं बैठ के इंटरव्यू दे रहे हैं, हम घर बैठ के इंटरव्यू दे रहे हैं और हम चीटिंग कर सकते हैं थोड़ा बहुत, तो वो आप यहाँ पे नहीं कर सकते हो, because पूरा इंटरव्यू असेसमेंट आपका यहाँ पे प्रॉक्टर किया जाता है, रिकॉर्ड किया जाता है। So do make sure that you don't cheat during the whole interview session, right. अब मैं यहाँ पे आपको सैंपल क्वेश्चंस बताऊंगी कि किस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पे आपसे पूछे जा सकते हैं। एक तरीके से आपका इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट ही होता है।
चूज अप्रोप्रिएट वर्ड्स, आपको एकदम करेक्ट अप्रोप्रिएट शब्द का यहाँ पे सिलेक्शन करना होगा, आपको चूज करना होगा करेक्ट वर्ड को। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपके लिए एक स्टेटमेंट बोलूंगी, I love dash movies. अब यहाँ पे मैं आपको चार ऑप्शंस दूंगी, पहला है वॉचिंग, दूसरा है सीइंग, तीसरा है सॉ या सी। ठीक है, तो I love dash movies, तो ऑब्वियसली यहाँ पे आएगा watching. Watching is the correct appropriate word की मतलब मुझे मूवीज देखना पसंद है, मुझे मूवीज देखना अच्छा लगता है। ठीक है, so I love watching movies. इस टाइप के कुछ sample questions choose appropriate words में आपसे पूछे जा सकते हैं। Then आपसे किस टाइप के सवाल पूछे जाते हैं इस पर्टिकुलर इंग्लिश ग्रामर टेस्ट में? चूज ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंसेस, मतलब यह है कि आपको चार सेंटेंसेस ऑप्शंस पे दिए होंगे, option A B C D, इसमें आपको चार सेंटेंसेस इंग्लिश में दिए होंगे। ये एक तरीके से आप कह सकते हो जम्बल्ड सेंटेंसेस होते हैं जिनको आपको देखना होगा कि कौन सा सेंटेंस आपका ठीक है। जैसे कि मैंने बोला I love watching movies, ठीक है, तो दूसरा सेंटेंस आपका हो सकता है वॉचिंग मूवीज I love, तीसरा सेंटेंस हो सकता है लव आई मूवीज वॉचिंग। ठीक है, तो इस टाइप के कुछ जम्बल्ड वर्ड्स को मिला के एक सेंटेंस आपके सामने पेश किया जाएगा और उसमें से आपको करेक्ट सेंटेंस को टिक करना है, चूज करना है। ठीक है, उसके बाद मैं आपको अब बताऊंगी कि इसके अलावा और कौन कौन से यहाँ पे आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। Then third है आपका चूज करेक्ट ऑर्डर। इसमें यह होगा कि टूटे हुए जो आपको सेंटेंसेस दिए जाएंगे, जो आपको पूरे स्टेटमेंट्स दिए जाएंगे, उसको आपको करेक्ट फॉर्मेट में लिखना होगा और ऑप्शन उस पर्टिकुलर ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना होगा। ये भी एक तरीके से आपके आ, कह सकते हो चूज करेक्ट सेंटेंसेस के तौर पे ही होगा, मतलब कि आपको कुछ जंबल वर्ड्स दिए जाएंगे, जंबल सेंटेंसेस दिए जाएंगे जिनको आपको अप्रोप्रिएट शब्दों में लिख चूज करना होगा। उसको आप कहीं रफ में लिख लीजिएगा, फिर जो आपको सही शब्द लगे उसको आप स्क्रीन पे टिक करिएगा कि ये शब्द, ये पूरा सेंटेंस मुझे ठीक लग रहा है, अप्रोप्रिएट लग रहा है। ठीक है, तो ये तीन टाइप के कुछ फॉर्मेट में क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं और ये टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे, which means कि twenty questions for twenty minutes in this English grammar test. जब आप इस पूरे टेस्ट को ऑनलाइन दे देंगे, सबमिट कर देंगे, अगर आपका इसमें सिलेक्शन हुआ then आप सीधे राउंड थर्ड में जाओगे जो कि आपकी होती है स्टेज थ्री। स्टेज थ्री होता है आपका वर्सेंट राइटिंग टेस्ट। ठीक है, आप यहाँ पे नाम देख सकते हो वर्सेंट राइटिंग टेस्ट। ये बहुत ज्यादा जरूरी है because ये सबसे ज्यादा लेंदी राउंड होता है versant writing test. Versant writing test आपका एक सौ अस्सी मिनट्स, एक सौ अस्सी मिनट का होता है और इसको आपको कैसे निकालना है अब मैं आपको बता दूं।
मैं आपको पहले कुछ टिप्स दे दूं। Take the test in quiet location, ठीक है, कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए, बहुत ही शांत माहौल में आपको, साइलेंट माहौल में आपको इस टेस्ट को देना है और आपको रिलायबल इंटरनेट और इसके अलावा हेडफोन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। मेक श्योर कि मोबाइल डेटा के जरिए आप इस टेस्ट को एकदम मत दीजिए, मैं बता रही हूँ, अगर बाय चांस टेस्ट खराब हो गया सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, फिर आपको तीन महीने बाद री अप्लाई करना पड़ेगा। तो इस बात को थोड़ा अवॉइड करिएगा और इंटरनेट का इस्तेमाल करिएगा, गुड इंटरनेट डेटा स्पीड या फिर good wifi connection, avoid using mobile data. और आपको यहाँ पे हेडफोन की जरूरत पड़ेगी, so do make sure that you have headphones, not earphones, only headphones, ठीक है। तो वर्सेंट राइटिंग टेस्ट में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा? सबसे पहले you have to write your contact information, then general questions आपसे पूछे जाएंगे, then you have to tell about yourself, tell us about yourself, then about the diversity, then assessment एक आपका ऑनलाइन होगा, and last review and submit. Now Versant writing test में क्या सैंपल क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे ये जल्दी से आप लिख लीजिए और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करना है, ठीक है। सेंटेंस कॉम्प्लीशन, सेंटेंसेस को आपको यहाँ कंप्लीट करना है। ये टोटल आपको ट्वेंटी क्वेश्चंस दिए जाएंगे और ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में आपको करेक्ट वर्ड को यहाँ पे टाइप करना होगा। Twenty five seconds will be given to you to type the correct word, ठीक है। सेंटेंस कंप्लीशन में आपको ट्वेंटी वर्ड्स दिए जाएंगे, then twenty sentences दिए जाएंगे, ठीक। Then passage reconstruction, अब आपको इसमें क्या करना होगा कि आपको एक पूरा पैसेज दिया होगा, ठीक है, इंग्लिश में पूरा पैसेज आपके सामने प्रेजेंट किया जाएगा ऑनलाइन और ये टोटल चार पैसेजेस आपको बैक टू बैक देंगे, ठीक है। अब आपको इन पैसेजेस को लिखना है, रीराइट करना है अपने शब्दों में। थोड़ा डिफिकल्ट है बट एक बार आप इसको प्रैक्टिस करोगे तो कर ले जाओगे। और thirty one minute thirty seconds, एक मिनट तीस सेकेंड आपको दिए जाएंगे पैसेज रिकंस्ट्रक्शन में। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है, टाइम टेकिंग नहीं है बट टाइम यहाँ बहुत ज्यादा मैटर करेगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि पूरा दिन आप एक टेस्ट में लगा दो, वो नहीं चलेगा यहाँ पे। बॉस आपको जितना टाइम दिया है उतने ही टाइम में आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। So rewrite in one minute and thirty seconds और चार पैसेजेस आपको दिए जाएंगे। And last but not the least is your email writing. आपको एक ईमेल लिखना पड़ेगा because आप Virtual Customer Service की जॉब यहाँ करोगे तो ऑब्वियसली यहाँ पे आप अपने कस्टमर्स के साथ और अपने कंपनी के कलीग्स के साथ, अपने ऑफिशियल्स के साथ, सीनियर्स के साथ आप यहाँ ईमेल के जरिए, कॉल्स के जरिए बात करोगे। सो आपको email official format, formal writing जो ईमेल का होता है वो लिखना आना चाहिए। इसलिए ईमेल राइटिंग यहाँ पे आपको हंड्रेड वर्ड्स की करनी पड़ेगी और ये ईमेल लिखने के लिए एक ईमेल लिखना होगा आपको और इस ईमेल को लिखने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ नौ मिनट दिए जाएंगे, not even दस मिनट, ठीक है, नौ मिनट आपको दिए जाएंगे। मैं आपको पूरे मतलब नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी बता रही हूँ और समय भी बता रही हूँ कि कितना समय आपको दिया जाएगा, ताकि आप जब प्रिपेयर करो तो जरा टाइमर लगा के प्रिपेयर करना ताकि आसानी से प्रिपेयर कर ली जाओ। तो सेंटेंस कंप्लीशन में twenty sentences twenty five seconds में इसे कंप्लीट करना होगा। पैसेज रिकंस्ट्रक्शन में चार पैसेजेस रीराइट करना होगा वन मिनट थर्टी सेकेंड्स में। और ईमेल राइटिंग रहेगा आपका हंड्रेड वर्ड्स का, जिसको आपको टाइप करना होगा नौ मिनट में, ठीक है। तो ये दो राउंड्स फ्रेंड्स आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे अगर आपको Virtual Customer Service की जॉब करनी है। एक बार अगर आप इस पूरे पैटर्न को समझ जाओगे ना इंटरव्यू प्रोसेस के, जो कि इस वक्त मैंने आपको समझाया है, बताने कोशिश की है मैंने हंड्रेड परसेंट कि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से समझा पाऊँ, because मैं सिर्फ at the end of the day आपको गाइड कर सकती हूँ। ऑनलाइन टेस्ट में आपको खुद ही self help is the best help, ठीक, तो खुद ही आपको पूरे टेस्ट को देना है और मैंने आपको पूरा समझा दिया है कि किस तरीके से आपको इन दोनों राउंड्स को, ग्रामर टेस्ट और उसके बाद आपका वर्ड्स एंड राइटिंग जो टेस्ट है, इसको आपको कैसे देना है। अब मैं यहाँ पे जल्दी से आपको बता दूं दोस्तों कि कैसे आप इस पूरे इन टेस्ट के जो क्वेश्चन है उनको आप कहाँ से you know search कर सकते हो, इन, इनके बारे में आप पढ़ सकते हो, ठीक है। मैंने कुछ यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे आपके लिए लिखे हुए हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको ये समझना होगा कि अगर आपकी इंग्लिश कम्युनिकेशन अच्छी है, ठीक है, if you are having good communication in English, मतलब देखिए लिखना अंग्रेजी और बोलने में फर्क होता है, ये बात आप एक्सेप्ट करोगे कि when you write English and when you speak English there is hell lot of difference, okay. So इस बात को आपको समझना होगा। अगर आपकी अंग्रेजी अच्छी नहीं है तो आप प्रैक्टिस करिए उसे ठीक करने के लिए, ठीक है। मॉक टेस्ट ऑनलाइन दीजिए, गूगल पे लिखिए इंग्लिश टेस्ट मॉक टेस्ट, और इनफैक्ट अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट रहे हो तो फिर आपने इंग्लिश लैंग्वेज के काफी एग्जाम एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन पेपर्स सॉल्व किए होंगे, आप उसको जरा एक बार रिमेम्बर करो, ठीक है, और याद करने की कोशिश करो कि किस टाइप का पैटर्न आपके पास आता था। ऑनलाइन Amazon द्वारा या फ्लिपकार्ट द्वारा आप किसी भी इंग्लिश लैंग्वेज की बुक को खरीद लो और प्रैक्टिस करो। जो कुछ भी मैंने आपको बताया है दोस्तों उसको प्रैक्टिस करिए। एक बार आप प्रैक्टिस करोगे, ऑनलाइन आपको काफी ऐसी वेबसाइट्स मिलेंगी जो आपको इंग्लिश मॉक टेस्ट की प्रिपरेशन भी करवाएंगी, ठीक है। So English communication and writing, that is your typing skills, ये बहुत ज्यादा मैटर करती है, communication and typing, communication and typing, ठीक है। तो एक बार आपकी इंग्लिश कम्युनिकेशन और टाइपिंग अच्छी हो गई, ठीक है, तो आप इस जॉब में को निकाल ले जाओगे। अगर आपको इस काम को करना है तो ये बहुत ही ज्यादा हार्ड वर्किंग और बहुत ही चैलेंजिंग जॉब है, ठीक है। तो अगर आपको इस काम को सीरियसली करना है तभी आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई करो और आगे इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करो, प्रोसेस करो, because these two interview rounds will uh, really help you to get into this particular job position, ठीक है। So I really do hope guys कि मेरा आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहा होगा और इंटरव्यू राउंड्स को कैसे आपको वी सी एस Amazon के क्रैक करता है, कहीं ना कहीं I think ये वीडियो आपके कहीं ना कहीं समझ में आया होगा। स्टिल अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई क्वेश्चन आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के नीचे जरूर से लिखिए, आपके सारे सवालों के जवाब दूंगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अपने इस वीडियो को मैं जल्दी से रैप अप करती हूँ और आने वाले टाइम में मैं ऐसे ही आपके लिए बैक टू बैक अपडेट्स लेके आती रहूंगी। It's COVID nineteen and we have to fight it together, we have to stay safe at our homes. Bye, take care and stay safe.